बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। हमारे किचन में आज बन रहे हैं चिकन के समोसे जो कि बहुत ही मज़ेदार तैयार होते हैं। तो हम इन्हें शुरू करते हैं।
सबसे पहले लिया है एक कप मैदा, दो कप मैदा और मैदा डालने के बाद इसमें मैं डालूँगी एक टीस्पून नमक। इसके साथ में मैंने डाला है एक टीस्पून अजवाइन और मैंने लिया है दो टेबलस्पून भर भर के घी। आप इसकी जगह मक्खन भी ले सकते हैं। ये डालने के बाद मैं इसे अच्छी तरह से मिक्स करूँगी। इसका डो जो है वो बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि इसका जो क्रिस्पीनेस है समोसे की वो इसी पे डिपेंड करती है। इसे मैंने अच्छे से मिक्स कर लिया है। इसके बाद इसे कम पानी से मैं गूंदूँगी, जितने में ये मिक्स हो जाए बस इतने में। इसे मैंने मिक्स किया है और मिक्स करने के बाद मैं इसे बग़ैर पानी के गूंदूँगी। मैंने अपना सरफेस साफ़ करके उसके ऊपर डो को रखा है और उसके बाद मैं इसको तकरीबन दो से तीन मिनट के लिए अच्छी तरह से गूंदूँगी। मैंने इस पर बग़ैर पानी के इसे ऐसे ही गूंदा है क्योंकि इसमें घी है तो उसकी वजह से इसे कुछ भी नहीं होता। इसके बाद ये तैयार हो गया है। मैं इसे रख दूँगी तकरीबन दस से पंद्रह मिनट के लिए।
तब तक हम अपनी चिकन की फिलिंग तैयार करेंगे। उसके लिए मैंने एक पैन में लिया है एक टेबल स्पून ऑयल, उसमें मैंने थोड़ा सा ज़ीरा डाला है तकरीबन हाफ़ टी स्पून और इसके बाद मैं इसमें डाल दूँगी लहसुन अदरक का पेस्ट जो कि मैंने एक टीस्पून लिया है, उसे मैं थोड़ा सा फ्राई करूँगी। अब जो है मेरे पास चिकन है वो है हाफ़ ब्रेस्ट था चिकन का, जिसे मैंने बॉईल करके चॉप कर लिया है। चॉपर में डाल के ये बिल्कुल बारीक हो गया है। इस वक्त हल्का सा लहसुन अदरक का पेस्ट जो है वो फ्राई करने के बाद मैं इसमें चिकन ऐड कर दूँगी और इसे हल्का सा सौते करूँगी। ये बिल्कुल लो फ्लेम पे बन रहा है इस वक्त। और इस वक्त मैं इसमें डाल रही हूँ नमक। नमक अपने टेस्ट के हिसाब से डालें आप। उसके उसके बाद मैंने बिल्कुल थोड़ा सा हाफ़ टी स्पून से भी कम गरम मसाला पाउडर डाला है इसमें। ऐसे ही मैंने ज़ीरा पाउडर डाला है इसमें बहुत थोड़ा सा वन थर्ड टी स्पून। और उसके बाद मैं इसमें डाल दूँगी काली मिर्च का पाउडर, वो मैंने हाफ़ टी स्पून डाला है। उसे डाल के मैं इसे अच्छी तरह से मिक्स करूँगी और तकरीबन एक मिनट लो फ्लेम पे भूनूँगी और उसके बाद मैं इसे चूल्हा बंद करके ठंडा होने दूँगी। फिर हम अपने समोसे बनाएंगे। समोसों का डो जो है वो रेडी हो चुका है। इस वक्त मैंने इसे एक दफ़ा और थोड़ा सा गूंद लिया है और उसके बाद मैं इसे गूंदने के बाद इसकी छोटी छोटी बॉल्स बना लूँगी। हमें बॉल्स बहुत ज़्यादा नहीं चाहिए। और ये बनाने के बाद मैंने इसे बेल लिया है। आप इसे कोई भी शेप दे सकते हैं, चकोर या ट्रायंगल में बना सकते हैं समोसे की जो उसकी ओरिजिनल शेप है। मैं इसे, मेरे पास एक गुजिया मेकर है, मैं उससे इसे बनाऊंगी। मैंने इसे थोड़ा सा पतला बेल लिया है और ये बहुत ज़्यादा मोटा नहीं होना चाहिए वरना ये अंदर से पकेगा नहीं। ये गुजिया मेकर है, मैं इसमें डाल के बना रही हूँ। तो इसके अंदर मैंने ये जो बनाई है, मैंने एक पट्टी जो मैंने बेला है इसे रख के मैंने उसके ऊपर सारी अपनी फिलिंग जो है वो एक अच्छी अमाउंट उसकी रख दी है और उसके बाद मैं इसे प्रेस करके सारा जो इसका एक्सेस डो है वो निकाल दूँगी और इसके बाद में इस तरह से ये समोसा हमारा तैयार हो जाएगा। इसी तरह से मैं बाकी के समोसे भी बना लूँगी। इस तरह ये एक डिफरेंट शेप हो गई है समोसे की, तो मैंने इसे यूज़ कर लिया है।
अब जो है तेल मैंने गरम किया था तेज़ और उसके बाद इसे बिल्कुल लो फ्लेम पे जब रखा है उसके बाद मैंने इसे डाला है। तेज़ आंच पे इसे बिल्कुल फ्राई नहीं करना है। छः से आठ मिनट लगेंगे इसे फ्राई होने के लिए। आहिस्ता आहिस्ता गोल्डन होते हैं और अंदर तक से पक जाते हैं। तो इस तरह से मैंने फ्राई कर रही हूँ। इसी तरह से मैं आपको थोड़ी थोड़ी देर में इसका कलर चेंज करके दिखा रही हूँ कि किस तरह से तैयार हो रहे हैं। इसके बाद मैं आपको इसे सर्व करके दिखाती हूँ। जी नाज़रीन, हमारे बहुत ही मज़ेदार चिकन के समोसे तैयार हैं, जो कि एक यूनिक शेप में मैंने बनाए हैं। इसकी फिलिंग बहुत अच्छी मज़ेदार तैयार होती है। अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आई है तो प्लीज़ इसे लाइक करें और मेरी वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और मुझे कमेंट में बताएं ये रेसिपी कैसी आपके पास तैयार हुई है। और अगर आपने अब तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें। Thank you for watching.